हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं गर्भ में लड़का होने की एक पक्की निशानी क्या होती है। बहुत से लोगों के मन में ये क्वेश्चन चलता है। आप लोगों को वीडियो में ये दिखाया तो जाता है कि लड़के होने की क्या-क्या पक्की निशानियाँ होती है, लेकिन बहुत से लोग जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इनमें से एक पक्की निशानी क्या है, जिससे कि साफ ये पता चल जाए कि आपके गर्भ में पल रहा एक लड़का है या फिर एक लड़की। गर्भ में पल रहे बच्चे का लिंग पता लगाने के लिए वैसे तो कई तरीके होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ सोनोग्राफी यानी कि अल्ट्रासाउंड से ही बच्चे का लिंग यानी कि जेंडर का पता लगाया जा सकता है। बच्चे के जेंडर का अंदाज़ा आप pregnancy के दौरान कुछ लक्षणों या फिर संकेत के द्वारा भी आप लगा सकते हैं। पहला जो तरीका है जिससे कि आपको ये पता चल सकता है कि आपके घर में एक लड़का है, तो pregnancy में ज़्यादा उल्टी और मतली आना आमतौर पर pregnancy के शुरुआती दिनों में यानी कि पहली तिमाही में मॉर्निंग सिकनेस, उल्टी और मतली की प्रॉब्लम रहती है। जिन महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस की परेशानी pregnancy के समय ज़्यादा होती है, उन्हें गर्भ में लड़का होता है। दूसरा तरीका है चेहरे पर कील मुहासे निकल आना। मुहासे निकलने के दौरान अगर किसी भी महिला के चेहरे में ढेर सारे कील मुहासे निकल आते हैं तो इसे गर्भ में लड़का होना साफ माना जाता है। आपने भी देखा होगा अपने आसपास या फिर आपके अपने घर में देखा होगा, या फिर अगर आपका कोई पहला बच्चा होगा और वो लड़का होगा तो आपने खुद नोटिस करा होगा आपके चेहरे पर कील मुहासे निकल आए होंगे। यानी कि अगर मैं आप लोगों को साफ भाषा में बताऊं तो आपका चेहरा जो है वो ख़राब हो जाता है। इसीलिए कहते हैं जब एक लड़का होता है तो एक माँ का चेहरा ख़राब हो जाता है। तीसरा तरीका जो है वो है पेट की स्थिति। जी हाँ, टमी पोजीशन। जी हाँ, पेट की स्थिति के आकार से या फिर स्थिति से आसानी से ये पता लगाया जा सकता है कि गर्भ में पल रहा लड़का है या फिर लड़की। अगर pregnant महिला के पेट का निचला हिस्सा उभरा हुआ होता है तो आपके गर्भ में पल रहा एक लड़का है। तो आप ये चेक कर सकते हैं, अगर आप कोई भी pregnant है, लेडी है, तो अगर आपका पेट का नीचे ज़्यादा की तरफ, नीचे की तरफ ज़्यादा उभरा हुआ है, गोल नहीं होना चाहिए, अगर गोल होगा तो लड़की होती है, नीचे का हिस्सा उभरा हुआ होना चाहिए। तो अगर आपके नीचे का हिस्सा जो है वो उभरा हुआ है तो ये लड़का होने के साफ संकेत और निशानी होती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ये थी लड़का होने की खास निशानी। अगर तीनों में से आपके अंदर एक भी निशानी है या फिर अगर आपके अंदर तीनों निशानी है तो भी और अच्छी बात है। तो अगर आपके अंदर ये निशानियाँ नज़र आती है तो आपको खुश होने की ज़रूरत है। वैसे तो लड़का और लड़की कोई भेदभाव वाली चीज़ नहीं होती है, बट फिर भी लोग ये करते हैं। तो अगर आपके अंदर ये निशानियाँ देखी जा सकती है तो आपके घर में एक लड़का पल रहा है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी और आप लोगों को अच्छी भी लगी होगी।
अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जो कि एकदम फ्री है। इसमें आपके एक रुपये भी खर्च नहीं होता है, सिर्फ आपको जो नीचे सब्सक्राइब लिखा है आपको वो दबाना होता है, जो कि एकदम फ्री होता है। दोस्तों अगर आप लोग मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहेंगे, मुझे इसी तरह अपना प्यार देते रहेंगे, तो मैं आप लोगों के लिए इसी तरह अच्छी अच्छी और नई नई वीडियोस लाती रहूँगी। तो चलिए फिर दोस्तों मिलेंगे इसी तरह से अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।